Hello friends, welcome to all India Guruji. दोस्तों, मुझे, मैंने जितने भी अभी वीडियो बनाए हैं इसके पहले, उस पर मुझे आप सभी का बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। लोगों ने मुझे, स्टूडेंट ने मुझे मैसेजेस भी किए, कमेंट्स भी किए, तो उसके लिए भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपको ऐसे ही वीडियो प्रोवाइड आगे भी करवाता रहूँगा, ठीक है। तो दोस्तों, जैसा कि हमको पता है कि सात जनवरी से S S C C H S L ten plus two के एग्जाम चल रहे हैं। उसमें पूछे गए general awareness, mathematics, english के ग्यारह जनवरी तक के क्वेश्चंस और उनके एक्सप्लेनेशंस के लिए मैं वीडियो प्रोवाइड आपको करा चुका हूँ। आज मैं आपको बारह, तेरह और चौदह जनवरी को हुए एग्जाम में पूछे गए जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस और उनसे रिलेटेड एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी आपको दूंगा। ये सभी क्वेश्चन जितने भी मैं करवा रहा हूँ वो सभी मेमोरी बेस्ड हैं, लेकिन आपके ज्ञान में जरूर बढ़ोतरी करेंगे। यदि आपने मेरे पुराने वीडियो लेक्चर नहीं देखे हैं तो उन्हें भी जरूर देख लें, चाहे आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो। आप सभी वीडियोस को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखें, आपको बहुत ही लाभ मिलेगा। यदि आप मेरे वीडियो लेक्चर देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को नीचे दिए रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको वीडियोस की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और आप वीडियोस को देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Banabhatta was the court poet of which emperor? ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि बाणभट्ट किस राजा के दरबार में उनके राजकवि थे? ठीक है, तो इसका आंसर होगा हर्षवर्धन। ठीक है, बाणभट्ट जो थे वो हर्षवर्धन के दरबार में उनके राजकवि थे। ठीक है, इसमें एक क्वेश्चन और पूछा जाता है एग्जाम्स में कि बाणभट्ट ने कौन सी बुक लिखी है। ठीक है, तो वो कौन सी लिखी है? हर्षचरित्र। ठीक है, कई बार क्वेश्चन घुमा के ही पूछ लेते हैं कि हर्षचरित्र, हर्षचरित्र जो बुक है वो किसने लिखी है, तो वो लिखी है बाणभट्ट ने, और किसके ऊपर है, तो वो है हर्षवर्धन के ऊपर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who build the golden temple? ठीक है, किसने गोल्डन टेम्पल मतलब स्वर्ण मंदिर बनवाया था? तो ये बनवाया था गुरु रामदास जी ने। गुरु रामदास जी जो हैं वो सिख, अ, सिख गुरुओं में, अ, सिख के, सिख गुरुओं के, अ, दस गुरुओं में से फोर्थ नंबर के, चौथे नंबर के गुरु हैं, वह है गुरु रामदास जी। ठीक है, और ये जो मंदिर आप देख रहे हैं स्वर्ण मंदिर, ये अमृतसर पंजाब में पड़ता है। ठीक है, ये बना था पंद्रह सौ सतहत्तर में। और इसकी सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें सात सौ पचास किलो प्योर गोल्ड लगा है इसके डोम में। ठीक है ना, सात सौ पचास किलोग्राम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who is the first British author to win the Man Booker Prize for fiction twice? ठीक है ना, तो इसमें यह पूछा गया है कि कौन, अ, पहला ब्रिटिश लेखक है जिसने मैन बुकर प्राइज, अ, फिक्शन के लिए दो बार जीता है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा हिलेरी मेंटल। ठीक है, हिलेरी मेंटल जी जो थी उन्होंने दो बार फिक्शन, फिक्शन के लिए दो बार, अ, मैन बुकर प्राइज जीता है। ठीक है, इन्होंने पहला जो प्राइज जीता था वो जीता था दो हज़ार नौ में वुल्फ हॉल के लिए। ठीक ना, इन्होंने नोवेल लिखा था वुल्फ हॉल, इसके लिए इनको दो हज़ार नौ में मिला था मैन बुकर प्राइज। ठीक है, और दूसरा इन्होंने प्राइज जीता था 2012 में ब्रिंग अप द बॉडीज के लिए, ठीक है ना, ब्रिंग अप द बॉडीज के लिए इन्होंने इनको 2012 में दोबारा मान बुकर प्राइज मिला था, ठीक है ना। मान बुकर प्राइज किस लिए मिलता है, क्यों मिलता है, इसके लिए आप वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं, या आप किसी और भी दूसरे अवार्ड्स के लिए वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दें, तो मैं उसके लिए आपको वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following Vedas provides information about the civilization of the early Vedic age? ठीक है, इसमें यह पूछा गया है कि इनमें से किस वेद, किस वेद में ये इंफॉर्मेशन मिलती है जो कि प्रारंभिक, प्रारंभिक वैदिक काल के बारे, प्रारंभिक वैदिक काल में जो सभ्यता थी, सिविलाइजेशन था, उसके बारे में इंफॉर्मेशन किस वेद में मिलती है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऋग्वेद में, ठीक है। ऋग्वेद में ही प्रारंभिक वैदिक काल के बारे, प्रारंभिक वैदिक काल की सभ्यता के बारे में हमको इंफॉर्मेशन मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who is the first Mister India to have won Mister World title, ठीक है ना। कौन पहले मिस्टर इंडिया हैं जिन्होंने मिस्टर वर्ल्ड का टाइटल जीता है, ठीक है ना। और ये एकमात्र हैं जिन्होंने मिस्टर वर्ल्ड का टाइटल इंडिया से जीता है, ठीक है ना। तो इनका नाम है रोहित खंडेलवाल, ठीक है। रोहित खंडेलवाल जी ने 2016 में ही जीता ये अवार्ड, ठीक है। ये आप जो इमेज देख रहे हैं ये रोहित खंडेलवाल की ही है, ठीक है। ये एक्टर भी है, मॉडल भी हैं और भी एक्टिंग के आने एक्टर एक्टिंग के प्रोफेशन में बहुत कुछ करते हैं, ठीक है ना। तो ये पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने मिस्टर, पहले मिस्टर इंडिया का अवार्ड जीता, उसके बाद मिस्टर वर्ल्ड का जीता, ठीक है ना। पहले भारतीय कौन है, वो है रोहित खंडेलवाल ने, इन्होंने 2016 में ही ये अवार्ड जीता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Dispur is the capital of which state, ठीक है। दिसपुर किस राज्य की राजधानी है? तो ये है असम की, ठीक है ना। असम जो है वो भारत के सेवन सिस्टर्स कहलाने वाले राज्यों में से एक राज्य है, ठीक है, असम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which state is Sun Temple located, ठीक है ना। किस राज्य में सूर्य मंदिर स्थित है, ठीक है ना। तो ये है उड़ीसा कोणार्क में, ठीक है ना। ये कोणार्क का सूर्य मंदिर है, ये उड़ीसा में स्थित है, ठीक है ना। इसको बनवाया था नरसिंह देव प्रथम ने बारह सौ पचपन, पचपन में, ठीक है ना। नरसिंह देव प्रथम ने सूर्य मंदिर को 1255 ईस्वी में बनवाया था, ये उड़ीसा में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In India with whom does the executive power of the union lie, ठीक है। तो इसका आंसर होगा प्रेसिडेंट, ठीक है। इसका आंसर होगा प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट जो होता है, राष्ट्रपति जो होता है, वो नाम मात्र कार्यपालिका होता है, ठीक है ना। और पूरा जो वास्तविक कार्यपालिका जिसको कहा जाता है वो प्रधानमंत्री को कहा जाता है, ठीक है ना। वास्तविक कार्यपालिका प्रधानमंत्री और नाम मात्र कार्यपालिका जो होती है वो प्रेसिडेंट अर्थात राष्ट्रपति होता है, ठीक है। मैं राष्ट्रपति से संबंधित कुछ इन्फॉर्मेशन और देता हूँ जो एग्जाम में पूछी भी जाती है, ठीक है ना।
इसके लिए सबसे पहली चीज़ तो जो है कि ये राष्ट्रपति के बारे में जो मिलता है संविधान के आर्टिकल 58 में राष्ट्रपति के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है ना। और इसके लिए शर्तें होती हैं वो ये होती हैं कि ये भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका होना चाहिए, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित किए जाने के योग्य होना चाहिए, ठीक है। ये इसकी शर्त होती है जब इसका निर्वाचन किया जाता है राष्ट्रपति जी का, ठीक है ना। और एक व्यक्ति चाहे कितनी भी बार राष्ट्रपति के लिए निर्वाचित हो सकता है, ठीक है। और इसके लिए एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये तो निर्वाचन हो गया, अब यदि राष्ट्रपति को पद से हटाना हो या उनको त्याग पत्र देना हो तो उसके लिए क्या है, इससे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए यदि राष्ट्रपति को त्याग पत्र देना है तो वो उपराष्ट्रपति को देता है, ठीक है। ये क्वेश्चन कई एग्जाम में पूछा जा चुका है इसके पहले भी। तो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को त्याग पत्र देता है, ठीक है। और इसको हटाने की, मतलब प्रेसिडेंट जी को हटाने की जो आ, जो मतलब नियम होता है वो होता है इम्पीचमेंट, अर्थात महाभियोग, ठीक है ना। महाभियोग के द्वारा ही हम प्रेसिडेंट को अपने पद से हटा सकते हैं, ठीक है ना। ये 56 से 61 में ये सब दिया हुआ है, अनुच्छेद 56 से 61 में कॉन्स्टिट्यूशन में ये सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है ना। और बाकी जब मैं कॉन्स्टिट्यूशन का लेक्चर बनाऊंगा तो आपको पूरा अच्छे से समझाऊंगा ये सारी चीज़ें, ठीक है। यदि आप लेक्चर चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता दें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The first non-Englishman elected as chairman of the International Cricket Council was, ठीक है ना। पहला इंग्लिशमैन इलेक्टेड कौन था, मतलब जो चेयरमैन कौन था इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ठीक है ना। आईसीसी का पहला नॉन इंग्लिशमैन इलेक्टेड जो था चेयरमैन वो कौन थे, ये पूछा गया है इसमें, कौन बने थे जो इंग्लिशमैन नहीं थे, तो वो थे साइडल वॉलकॉट, ठीक है ना। साइडल वॉलकॉट जी थे जो नॉन इंग्लिशमैन थे पहले, जो कि आईसीसी के चेयरमैन बने थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following has zero electron affinity, ठीक है। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन आया है साइंस से। जीरो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इनमें से कौन सा होता है, ठीक है। तो उसमें जो ऑप्शन था उसमें आंसर होगा नोबेल गैसें, ठीक है। नोबेल गैसेस जो होती हैं वो जीरो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होती हैं, ठीक है ना। इनको मतलब हम शून्य वर्ग के तत्व भी बोल सकते हैं, ठीक है, अक्रिय गैसें भी बोल सकते हैं, उत्कृष्ट गैसें, जो भी बोलना हो, इसके बहुत सारे नाम हैं, ठीक है। और मैं आपके थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ नोबेल गैसेस के बारे में। इसके आविष्कार के लिए तो दो तीन लोगों के नाम आते हैं तो वो पूछा नहीं जाता, ठीक है। इसको दुर्लभ गैस भी हम बोलते हैं। अब जो नोबेल गैसेस होती हैं, मतलब अक्रिय गैसें या उत्कृष्ट गैसें होती हैं, वो ये होती हैं, मैं बताता हूँ, हीलियम, नियॉन, ऑर्गन, जिनॉन और रेडॉन, ठीक है ना। ये पांच गैसें जो हैं ये नोबेल गैसेस कहलाती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, इसमें से गैसेस दे देते हैं और पूछते हैं इनमें से नोबेल गैस कौन सी है या कौन सी नहीं, इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें आपको बता दूं कि जो हीलियम गैस होती है, ठीक है ना, यह ब्रह्मांड में पाई जाने वाली दूसरा सब सर्वाधिक जो तत्व पाया जाता है ब्रह्मांड में, ये दूसरा सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व है हीलियम, ठीक है ना। और ये वायुयान जो होते हैं, जो अपन एरोप्लेन देखते हैं, उनके टायर में हीलियम गैस ही भरी जाती है, ठीक है। इसमें मैं जो आपको एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ आप ध्यान से सुनिए, क्योंकि इससे काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हीलियम को जो मैंने बताया कि यह ब्रह्मांड में दूसरा सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है, ठीक है, और वायुयान में जो हवा भरते हैं तो वो भी हीलियम गैस की ही भरी जाती है, ठीक है। अब देखते हैं नियॉन गैस। नियॉन गैस जो है वो बल्ब में यूज़ की जाती है, ठीक है, बल्ब में जो चमकते हैं उसमें, और जो चमकने वाले विज्ञापन लगे होते हैं, हम जो रोड के साइड में देखते हैं जो विज्ञापन लगे होते हैं, उसमें भी नियॉन गैस ही यूज़ की जाती है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं ऑर्गन गैस, ठीक है ना। ऑर्गन गैस जो होती है वो प्रकृति, ठीक है ना, प्रकृति में वायुमंडल में सब सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाली गैस है, ठीक है ना। सबसे सबसे अधिक मात्रा में जो गैस पाई जाती है वो ऑर्गन गैस ही पाई जाती है, ठीक है ना, वायुमंडल में। नेक्स्ट हम देखते हैं वो दी है जिनॉन गैस, ठीक है ना। ये जिनॉन गैस जो है वो सर्वाधिक यौगिक बनाती है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने एसएससी में भी देखा है, ये आया है पहले, बहुत पहले आया था कि सर्वाधिक यौगिक बनाने वाली जो अक्रिय गैस होती है वो कौन सी होती है, वो जिनॉन गैस होती है, ठीक है। और देखते हैं रेडॉन गैस, पांचवें नंबर की गैस है वो है रेडॉन गैस, और इसका उपयोग जो है वो रेडियोथेरेपी जो होती है उस उसके लिए किया जाता है। जो हम कैंसर रोग को जो कैंसर रोग का जो इलाज होता है वो रेडॉन गैस उसमें यूज़ की जाती है। तो आप पांचों जो मैंने नोबेल गैसेस बताई हैं उसको आप अच्छे से समझ लें, ठीक है, ये आपको बहुत ही काम पड़ेंगी, ठीक है। इस इसका एक्सप्लेनेशन आप दोबारा भी सुन सकते हैं यदि आपको समझ में ना आया हो या कोई भी दिक्कत हो, ठीक है। बाकी मैं जब केमिस्ट्री का जब लेक्चर बनाऊंगा अच्छे से पूरा डिटेल में, तब आप वहाँ पर आप समझ सकते हैं उसको अच्छे से, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who became the first chief minister of Telangana, ठीक है ना, तेलंगाना के पहले चीफ मिनिस्टर कौन है? तो ये है के चंद्रशेखर राव, ठीक है ना। तेलंगाना के पहले चीफ मिनिस्टर हैं के चंद्रशेखर राव। तेलंगाना जो अभी स्टेट बना है इससे काफी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। ये स्टेट जो है 2 जून 2014 को बना। आप ये देख रहे हैं स्टेट, यही है तेलंगाना स्टेट, ठीक है ना। इसको आंध्र प्रदेश को दो पार्ट में डिवाइड करके तेलंगाना बनाया गया है, ठीक है। और तेलंगाना की जो कैपिटल बनाई गई है वो हैदराबाद को बनाया गया है। इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन और दे, और दे देता हूं मैं आपको कि ये जो तेलंगाना स्टेट बना है ये 2 जून 2014 को बना है, ठीक है ना। और इसमें 31 डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है ना, 31 जिले हैं।
और ये इंडिया का उनतीसवां जिला है, ठीक है ना, ट्वेंटी नाइन्थ स्टेट है इंडिया का। और, और इसका एक और जो इम्पोर्टेंट कभी-कभी एग्जाम में पूछ भी, पूछा भी जा सकता है, ठीक है ना, अभी तक तो नहीं पूछा गया लेकिन पूछा जा सकता है कि, अ, जो अभी नया राज्य तेलंगाना बना है उसके गवर्नर कौन है। तो इसके जो गवर्नर है वो है ई एस एल नरसिम्हन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आपको काफ़ी सारी, अ, इन्फॉर्मेशन आपको मिली है, तो मैं आपको एक बार जल्दी से इसको रिपीट कर देता हूँ कि इसको, अ, तेलंगाना राज्य जो है उसके जो, अ, चीफ मिनिस्टर हैं वो है के चंद्रशेखर राव। ये उनतीसवां स्टेट है इंडिया का। ये दो जून दो हज़ार चौदह को बना था, जिसमें इकतीस ज-, अ, इकतीस जिले हैं, ठीक है ना। इसकी कैपिटल कौन सी है, वो है हैदराबाद। और इसके जो गवर्नर है वो है ई एस एल नरसिम्हन, ठीक है। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा काम पड़ेगी आगे के जो भी एग्जाम होंगे उनमें भी और आपके इन्फॉर्मेशन के लिए भी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which university became famous in the post Gupta era, ठीक है ना। इनमें से कौन सी यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी या विश्वविद्यालय है जो कि, अ, गुप्ता पीरियड के बाद, मतलब बोलना चाहिए गुप्तोत्तर, अ, जो, उम, काल था वो, उसमें कौन सी यूनिवर्सिटी फेमस थी? तो इसका आंसर होगा नालंदा यूनिवर्सिटी, ठीक है ना। नालंदा यूनिवर्सिटी बिहार में स्थित है, ठीक है ना। ये पोस्ट गुप्ता पीरियड में, अ, बहुत ज़्यादा फेमस थी। आप जो अब ये इमेज देख रहे हैं ये नालंदा यूनिवर्सिटी का ही, अ, फोटो है, ठीक है ना। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which state is Kodaikanal hill station located, ठीक है ना। कोडाईकनाल हिल स्टेशन किस स्टेट में, किस राज्य में स्थित है, ठीक है ना। तो ये जो, अ, आप पिक देख रहे हैं ये कोडाईकनाल हिल स्टेशन की ही इमेज है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा तमिलनाडु। ये तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है ना। उम, तमिलनाडु के, अ, डिंडिगुल जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि कोडाईकनाल तमिलनाडु के किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो वो डिंडिगुल डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है ना। और इसको, अ, गिफ्ट ऑफ द फॉरेस्ट भी बोलते हैं। इंग्लिश में यदि हम बोलेंगे तो गिफ्ट ऑफ द फॉरेस्ट बोल सकते हैं, और इसको प्रिंसेस ऑफ हिल स्टेशन भी बोला जाता है, ठीक है ना। हिल स्टेशन की रानियां भी कोडाईकल को बोला जाता है। देखिए कितना ब्यूटीफुल दृश्य है, ठीक है ना। तो इसलिए इसको प्रिंसेस ऑफ हिल स्टेशन भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who was the first Indian ruler to establish the supremacy of the Indian Navy in the Arabian Sea, ठीक है ना। कौन सा भारतीय राजा था, ठीक है ना, भारतीय शासक था जो कि, अ, जिसने, अ, इंडियन नेवी की सुप्रीमेसी अरब सागर में की थी, ठीक है ना। मतलब कि उसका अधिकार जो था वो अरब सागर में था। तो वो कौन सा राजा था या कौन सा शासक था इंडिया पर? तो वो था किंग राजा राजा वन, ठीक है ना। किंग राजा राजा वन जी तो, जो थे वो उनका अरब सागर पर भी राज राज था, ठीक है ना। अब ये इमेज जो आप देख रहे हैं, ये जो दिया हुआ है ये अरब सागर है। इसके राइट में देखेंगे तो ये इंडिया है, ऊपर पाकिस्तान है, ठीक है ना, पाकिस्तान स्थित है, इस तरफ ओमान, यमन, ये सोमालिया, ठीक है ना, ये और उसके नीचे इंडियन ओशन पड़ता है। तो ये अरब सागर पे जो जिसका शासन था या सुप्रीमेसी थी इंडियन नेवी की, वो किंग राजा राजा वन के समय पर थी, ठीक है ना। और आपको इस इमेज में जो इंडियन ओशन दिख रहा है, इस पर इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि ये दुनिया का एकमात्र महासागर है जिसका नाम किसी देश के ऊपर है, ठीक है ना, और वो देश इंडिया है। ओके फ्रेंड्स, तो ये थे 12, 13 और 14 जनवरी को SSC CHSL 10+2 exam में पूछे गए जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस। उम्मीद है आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहा होगा। मेरे सभी वीडियोस आप बार बार देखें, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको लाभ जरूर होगा। हमारा चैनल आपको ऐसे ही वीडियोस प्रोवाइड कराता रहेगा। आपसे उम्मीद है कि यदि आपको वीडियो पसंद आया होगा या आपके ज्ञान में थोड़ी भी वृद्धि हुई होगी तो आप वीडियो को लाइक एंड शेयर करना शेयर जरूर करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यदि आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू, जय हिंद।